नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने YouTube channel big online Guru में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप India Post GDS का फॉर्म कैसे ऑनलाइन करेंगे, अर्थात इंडिया पोस्ट में जो ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती आई हुई है उसका फॉर्म आप कैसे अप्लाई करेंगे। इसके बारे में मैं आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर के फाइनल प्रिंट तक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। तो बने रहिए वीडियो में। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर फॉर्म को ऑनलाइन करने के लिए गूगल पर सर्च करेंगे India Post GDS और इसे एंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सबसे पहले ऑप्शन आपके सामने शो हो रहा है India Post GDS online, इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप एंटर हो जाएंगे। इस ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है वह मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इसमें आप अपनी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया को चेक करने के लिए यहाँ पर जो नोटिफिकेशन ऑप्शन दिया गया है इसको आप ओपन करके आप अपनी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया चेक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, इसमें आप नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर आप डेट दे सकते हैं। इसकी स्टार्ट डेट 15 जुलाई 2024 से ये फॉर्म ऑनलाइन हो रहे हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वह आपकी 5 अगस्त 2024 है। यहाँ पर अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो जाती है, कोई कमी हो जाती है तो उसे आप करेक्शन या संशोधन भी कर सकते हैं। तो उसकी डेट यहाँ पर दे रखी है 6 अगस्त 2024 से 8 अगस्त 2024 तक यहाँ पर आप करेक्शन कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ये सारी क्राइटेरिया यहाँ पर दे रखी है, तो उसे आप चेक कर लेंगे और किस पोस्ट के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है वो यहाँ पर सारी दे रखी है। चलिए यहाँ पर हम बैक आ जाते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पर अब आप, आपको बताते हैं कि आप अपने क्षेत्र में अपनी पोस्ट या वैकेंसी कैसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर आपके सामने ये राज्य शो हो रहे हैं, आप अपना राज्य यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर न्यू टैब ओपन होगा और यहाँ पर आपके जो जितने भी जिले हैं आपके राज्य में वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आप जिस जिले में भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सिलेक्ट डिवीजन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप अपना यहाँ पर जिला सिलेक्ट कर लेंगे। तो उसके बाद यहाँ पर व्यू पोस्ट इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी कि आपके क्षेत्र में कौन से एरिया में कितनी पोस्ट और कौन कौन सी वैकेंसी है, वो यहाँ पर आप सारी चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब यहाँ पर आपको बताते हैं कि आप अपना फॉर्म कैसे ऑनलाइन करेंगे। तो फॉर्म को ऑनलाइन करने के लिए सबसे पहले इसका रजिस्ट्रेशन होगा। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन के नीचे जो पहला ऑप्शन दिया गया है स्टेज वन रजिस्ट्रेशन, इस पर आप कर्सर को रखेंगे तो यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये प्रोसेस चलेगी और यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है वो आपके सामने इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी डिटेल को यहाँ पर फिल करना है। तो डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इसमें फिल करेंगे और मोबाइल नंबर को फिल करने के बाद वैलिडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने ये आ जाएगा। यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे और जो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आया है उसे आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर ओटीपी को एंटर करने के बाद यहाँ पर इसके आगे जो सबमिट ओटीपी ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये प्रोसेस चलेगी और इस तरीके से यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मोबाइल नंबर वैलिडेट सक्सेसफुली, यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर वेरीफाइड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी को फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर वैलिडेट मेल जो इसके सामने ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक कर देंगे। वैलिडेट ईमेल ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद प्रोसेस चलेगी और इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा और आपकी जो ईमेल आईडी है उस पर आपका एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पर जो शो हो रहा है इस पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे और जो आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी आया हुआ है उसे आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। ओटीपी को एंटर करने के बाद सबमिट ओटीपी जो ऑप्शन दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर ये लोडिंग चलेगी और इस तरीके से आपका जो ईमेल है वो भी यहाँ पर वेरीफाइड हो जाएगा और यहाँ पर लिख कर क्या आ जाएगा, ईमेल वैलिडेट सक्सेसफुली। इसके बाद अगले ऑप्शन में आ जाते हैं तीसरे नंबर पे। तो यहाँ पर आपको अपना नाम यहाँ पर एंटर करना है। तो जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट में जो नाम दिया गया है सेम टू सेम वैसा नाम यहाँ पर आप एंटर कर देंगे, वही स्पेलिंग इसमें आप फिल कर देंगे। एप्लीकेंट नेम को फिल करने के बाद अगला ऑप्शन आ जाता है चौथे नंबर पे फादर्स नेम या मदर्स नेम। अगले ऑप्शन में यहाँ पर आपको अपने या पिताजी का नाम यहाँ पे फिल कर देना है या फिर आप अपनी मदर्स का नाम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो दोनों में से किसी एक का नाम यहाँ पे फिल कर सकते हैं, चाहे आप अपने पिताजी का नाम फिल कर दीजिए या फिर आप अपनी माताजी का नाम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं पांच नंबर पे डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आप आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। तो जो आपके हाई स्कूल की मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ दे रखी है वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप फिल करेंगे। तो इस पे आप क्लिक करेंगे और आपके सामने ये जो कैलेंडर है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसमें से आप अपनी डेट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आप अपनी जो ईयर है उसको सिलेक्ट करेंगे। तो जो भी आपके यहाँ पर ईयर हो तो उसे आप यहाँ पर इस तरीके से सिलेक्ट कर लेंगे और आपकी डेट ऑफ बर्थ में जो भी मंथ हो वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप डेट को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर एंटर होकर फिल हो जाएगी। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद छठे नंबर पे आ जाते हैं यहाँ पर अगले ऑप्शन पे जेंडर। यहाँ पर आपको अपना जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो जो भी आपके जेंडर हो तो वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं सात नंबर पे कम्युनिटी। तो यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, अनरिजर्व्ड ईडब्ल्यूएस जो भी आपकी कैटेगरी हो तो वो यहाँ पर आप सिलेक्ट करके इसमें आप फिल कर देंगे। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं आठ नंबर पे। अब यहाँ पर आपको अपने जिस राज्य से आपने अपना हाई स्कूल किया है तो वो यहाँ पर राज्य आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं नौ नंबर पे year of passing secondary school, यानी कि आपने हाई स्कूल कौन सी ईयर में पास किया है तो जिस ईयर में आपने पास किया हो वो यहाँ पर आप ईयर को सिलेक्ट करके इसमें आप फिल कर देंगे। इसके बाद अगला ऑप्शन आ जाता है यहाँ पर कैप्चा का। तो यहाँ पर जो कैप्चा यहाँ पे शो हो रहा है वो यहाँ पर आप एंटर करके इसे फिल कर देंगे। अगर ये आपको कैप्चा यहाँ समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पर जो रिफ्रेश का ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर दूसरा कैप्चा ला सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ये दूसरा कैप्चा आ जाएगा और इसे आप यहाँ पर एंटर करके इसे आप फिल कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर आप सारी डिटेल को यहाँ पर फिल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो सबमिट ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये लोडिंग चलेगी और इस तरीके से यहाँ पर आपका जो इंटरफेस है वो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर ये शो कर देगा कि आपका फर्स्ट स्टेज यहाँ पर पूरा हो गया है, यानी कि आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन यहाँ कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे और ओके पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपने जो डिटेल यहाँ पे फिल करी थी तो वो यहाँ पर बेसिक जो डिटेल है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ आ जाएंगे। यहाँ पर अब आपको आगे की डिटेल को फिल करना है। तो यहाँ पर आगे डिटेल यहाँ पर आपको सबसे पहले दस नंबर पे आधार कार्ड नंबर, अब यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है। आधार कार्ड नंबर को फिल करने के बाद अगले ऑप्शन पे आ जाएंगे ग्यारह नंबर पे are you a person with disability. यहाँ पर अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको विकलांगता का प्रकार इसमें से सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर category A, category B, category C इस तरीके से दे रखा है। तो इसे आप अपने नोटिफिकेशन दिया हुआ है उसमें से आप चेक कर लेंगे कि कैटेगरी ए में कौन आते हैं, कैटेगरी बी में कौन आते हैं, तो उससे आप देख करके इसमें आप फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर पीडब्ल्यूडी सब कैटेगरी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे तो जो वो भी आप यहाँ पे अपने नोटिफिकेशन से देख करके इसमें आप फिल कर लेंगे। आपके पास इसका जो प्रमाण पत्र होगा विकलांग प्रमाण पत्र, उसमें से देख करके इसे आप सारी डिटेल को फिल कर लेंगे। अगर यहाँ पर आप विकलांग नहीं है तो यहाँ पर आप नो फिल कर देंगे। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं बारह नंबर पे language study in secondary school. यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है तो जो आपकी स्टडी के टाइम लैंग्वेज थी वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको सेकेंडरी स्कूल में क्या इंग्लिश थी तो यहाँ पर आप इंग्लिश सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद अगर आपकी दूसरी लैंग्वेज भी यहाँ पर हो तो वो भी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर लैंग्वेज को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो ओके ऑप्शन दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपकी जो लैंग्वेज है वो यहाँ पर इस तरीके से शो हो जाएगी। इसके बाद अगले ऑप्शन पे आ जाते हैं तेरह नंबर पे वेदर एम्प्लॉयड। इसमें आप अगर आप किसी गवर्नमेंट सेक्टर में रहे हो, सर्विस की हो तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप वर्तमान में सर्विस कर रहे हैं तो उसकी आपको एनओसी अवेलेबल है या नहीं तो वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी होगी। अगर यहाँ पर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है या फिर आप सर्विस नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर आप नो सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आ जाता है चौदह नंबर पे अपलोड फोटो। तो यहाँ पर आप अपना फोटो अपलोड करेंगे तो फोटो का साइज वगैरह क्या रहेगा, तो सबसे पहले जो आपका जो टाइप है फोटो का तो वो यहाँ पर जेपीजी टाइप होना चाहिए और साइज इसका पचास के बी मैक्सिमम होना चाहिए और पचास के बी से कम होना चाहिए। पचास के बी से आपका फोटो यहाँ पर ज्यादा ना हो और यहाँ पर जो आपकी डीपीआई है वो यहाँ पर दो सौ डीपीआई का आपका फोटो होना चाहिए। और आपके पिक्सल यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ से दो सौ तीस पिक्सल यहाँ पे डायमेंशन आपकी होनी चाहिए। तो इससे ये साइज आप यहाँ पे बना लेंगे और यहाँ पर आप अपना फोटो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर फोटो का जो साइज है उसे आप यहाँ पर अगर नहीं बना पाते हैं तो उसे आप कैसे बनाएंगे, तो ये सारी प्रोसेस के बारे में हमारे चैनल पर एक डिटेल में आपको वीडियो मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं कि इसमें आपको साइज वगैरह कैसे एडिट करना है, कैसे उसका साइज बनाना है, यानी कि डीपीआई कैसे सिलेक्ट करेंगे, डायमेंशन कैसे सिलेक्ट करेंगे, तो वो सारी जानकारी उस वीडियो में मैंने आपको बता रखी है। आप वो वीडियो देख सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं कि आप इसका जो फोटो का साइज है वो आप कैसे बनाएंगे। चलिए मैं यहाँ पर फोटो को अपलोड करता हूँ। यहाँ पर फोटो को अपलोड करने के लिए यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन दिया गया है फोटो के नीचे चूज फाइल, इस पर आप क्लिक करेंगे और जिस ऑप्शन में आपका फोटो हो उस ऑप्शन पे आप चले जाएंगे और वहां से आप अपना फोटो को सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप ओपन पर क्लिक कर देंगे। ओपन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने जो फोटो है वो यहाँ पर आ जाएगा और अपलोड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप अपने सिग्नेचर को भी अपलोड कर लेंगे। तो सिग्नेचर का भी यहाँ पर साइज दे रखा है, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, साइज आपका बीस केबी से कम का होना चाहिए और आपका यहाँ पर जो डीपीआई है वो आपका दो सौ डीपीआई होना चाहिए। डायमेंशन आपकी यहाँ पर एक सौ चालीस से 60 पिक्सल होना चाहिए, तो ये आप बना लेंगे। तो इस तरीके से आप साइज बना करके इसमें आप अपने सिग्नेचर को अपलोड कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर लेंगे और यहाँ पर ये सारी डिटेल यहाँ पे फिल हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप जो सबमिट ऑप्शन दिया गया है इस पे आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपके सामने इसका जो प्रीव्यू है वो आपके सामने ये शो हो जाएगा और इसे आप अपनी यहाँ पर चेक कर लेंगे। सारी डिटेल को यहाँ पर वन बाई वन चेक कर लेंगे। यहाँ पर अगर आपकी डिटेल कोई गलत फिल हो गई हो तो यहाँ पर आप कैंसिल पे क्लिक करके उसे दोबारा से एडिट कर सकते हैं, उसे आप सही कर सकते हैं। यहाँ पर डिटेल को चेक करने के बाद नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है, ये बॉक्स दिया है, इस पर आप टिक कर देंगे और टिक करने के बाद नीचे जो सबमिट ऑप्शन दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये लोडिंग चलेगी और आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पर रेड कलर में इस तरीके से यहाँ पर ये शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है और यह रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल पर एसएमएस के थ्रू सेंड हो जाएगा। आपके मोबाइल और ईमेल आईडी पर यह सेंड हो जाएगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन दिया गया है कंटिन्यू अप्लाई, इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद ये प्रोसेस चलेगी और यहाँ पर इस तरीके से आपके सामने जो इंटरफेस है वो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन जो डिटेल है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो होगा और नीचे की तरफ सर्किल अप्लाइंग फॉर, यानी आप किस सर्किल में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप राज्य सिलेक्ट कर लेंगे। तो जिस राज्य में आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप राज्य सिलेक्ट कर लेंगे और राज्य को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये लोडिंग चलेगी और आपके सामने इस तरीके से ये आ जाएगा, जो यानी कि आपका ओटीपी है वो आपके मोबाइल नंबर पे सेंड हो जाएगा। यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे और आपके मोबाइल पर जो ओटीपी आया हुआ है उसे आप यहाँ पर जो एंटर ओटीपी ऑप्शन दिया गया है इसमें आप एंटर कर देंगे। इस तरीके से ओटीपी को एंटर कर लेंगे और नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर जो कैप्चा शो हो रहा है वो यहाँ पर आप फिल कर देंगे। कैप्चा को फिल करने के बाद नीचे जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ये लोडिंग चलेगी और आपके सामने जो फॉर्म है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा और जो कुछ आपकी बेसिक डिटेल है जो आपने अभी फिल करी थी वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर नाम, father's name, gender, registration number, date of birth, community, ये आपके सामने शो हो जाएगी। और इसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे और नीचे की तरफ आने के बाद अब यहाँ पर आपको अपनी एड्रेस डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। एड्रेस डिटेल में सबसे पहले कम्युनिकेशन एड्रेस में आ जाते हैं। तो कम्युनिकेशन एड्रेस में सबसे पहले यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट नंबर या हाउस नंबर इसमें आप फिल कर देंगे, या फिर हाउस नंबर या अपॉइंटमेंट नंबर ना हो तो यहाँ पर आप अपने यहाँ पर विलेज का नाम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। या उसके बाद आ जाते हैं स्ट्रीट, यानी कि आपके कोई पहचान स्थान हो तो यहाँ पर आप पहचान स्थान दे सकते हैं, जैसे कि कोई रोड हो सकता है या आसपास कोई बैंक वगैरह हो या फिर कोई मंदिर वगैरह या कोई भी हो पहचान चिन्ह हो तो वो यहाँ पर आप यहाँ पर एंटर करके इसे आप दिखा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी सिटी या विलेज का नाम एंटर कर देंगे। उसके बाद अगर आपके पंचायत, मंडल या जो डिस्ट्रिक्ट हो उसे आप यहाँ पे फिल कर देंगे। यहाँ पर आप अपनी डिस्ट्रिक्ट को फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपना एरिया जो पिन कोड होता है उसे आप यहाँ पे फिल कर देंगे। कम्युनिकेशन एड्रेस को फिल करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे परमानेंट एड्रेस में। यहाँ पर अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो यहाँ पर आप जो सेम एज का ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और दोनों में जो डिटेल है वो यहाँ पर सेम फिल हो जाएगी। अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अलग अलग है तो यहाँ पर आप अलग अलग फिल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन डिटेल को यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पर आपका सर्कल यहाँ पे शो हो जाएगा, पासिंग ईयर यहाँ पे आपकी शो हो जाएगी जो आपने रजिस्ट्रेशन में अभी फिल करी थी। और इसके बाद ऑप्शन आ जाता है आपका सिलेक्ट बोर्ड, यानी कि आपने कौन से बोर्ड से अपना हाई स्कूल पास किया है। तो जिस बोर्ड से आपने अपना हाई स्कूल किया हो तो वो यहाँ पर आप बोर्ड को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर सारे बोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपका जो भी बोर्ड हो वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। बोर्ड को सिलेक्ट करने के बाद अगले ऑप्शन में आपको रिजल्ट टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने यूपी बोर्ड यहाँ पे बोर्ड का नाम जो सिलेक्ट किया है तो उसमें केवल मार्क्स होते हैं, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन आपको मिलेगा मार्क्स, वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप किसी और दूसरा बोर्ड को आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं तो उसमें हो सकता है और भी ऑप्शन आए, जैसे कि हो सकता है किसी में सीजीपीए भी होता है, मार्क्स वगैरह भी होता है, परसेंटेज होता है, तो वो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। तो इसके बाद जो रिजल्ट टाइप यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से आपके सामने ये यहाँ पर और ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर अब आपको अपने हाई स्कूल के सब्जेक्ट को सिलेक्ट करके इसमें फिल करना है। यहाँ पर आपके जैसे कि मैंने यहाँ पर यूपी बोर्ड सिलेक्ट किया है और मार्क्स सिलेक्ट किया है, तो यूपी बोर्ड में जो हाई स्कूल होता है उसमें छह सब्जेक्ट होते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर छह ऑप्शन यहाँ पर आ गए हैं, यानी कि आपके जिस बोर्ड में हाई स्कूल या टेंथ में जितने सब्जेक्ट होते होंगे उतने ऑप्शन आपके सामने इस तरीके से आ जाएंगे। और यहाँ पर छह सब्जेक्ट यहाँ पे से सिलेक्ट करके उसके नंबर को यहाँ पे फिल करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास हिंदी थी, तो यहाँ पर मैं हिंदी को सिलेक्ट करूंगा और हिंदी में कितने नंबर आए थे तो वह यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। इसके बाद अगला सब्जेक्ट क्या था तो वो इसमें से सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद उसके नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर छह सब्जेक्ट हैं, छह सब्जेक्ट को यहाँ पे सिलेक्ट करके इसमें आप फिल कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर आप सारे सब्जेक्ट को यहाँ पे फिल कर देंगे और उनके नंबर को यहाँ पे फिल कर देंगे। इसके बाद ऑप्शन आपको यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है पास्ट मैथमेटिक्स इंग्लिश या बोथ एडिशनल सब्जेक्ट। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस पे आपको जब टिक करना है जब आपके जो मेन सब्जेक्ट में ये दो सब्जेक्ट ना हो, जैसे कि यहाँ पर मैथ और इंग्लिश ये दिया हुआ है। अगर आपके जो छह सब्जेक्ट यहाँ पर जो शो हो रहे हैं जो आपने यहाँ पर सिलेक्ट किए हैं इनमें आपका मैथमेटिक्स और यहाँ पर इंग्लिश ना हो और अगर आपने अलग से यहाँ पर पास कर लिया है क्योंकि आपका एडिशनल यहाँ पे आप सब्जेक्ट के तौर पे आप पास कर सकते हैं, यानी कि अलग से फॉर्म भर के यहाँ पर आप मैथ और इंग्लिश के यहाँ पे आप पास कर सकते हैं, वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। अगर आपका मेन सब्जेक्ट में इंग्लिश और मैथ नहीं है तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद आपको अलग से मैथ और इंग्लिश एडिशनल सब्जेक्ट में आपको पास करनी होगी, तभी यहाँ पर आप अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर मेरे मेन सब्जेक्ट में इंग्लिश और मैथ दोनों है, इसलिए मैं इस पर क्लिक नहीं करूंगा। इसके बाद सीजीपीए स्कोर, इसमें अगर आपके मार्कशीट में सीजीपीए स्कोर दिया है तो यहाँ पर आप एंटर करके उसे आप फिल कर देंगे। यह केवल सीबीएसई बोर्ड और आईएससी बोर्ड में दिया होता है, वो यहाँ पर आप सीजीपीए स्कोर यहाँ पे एंटर करके इसे आप फिल कर देंगे। यूपी बोर्ड में सीजीपीए नहीं होता है तो इसे आप यहाँ पर इसे खाली छोड़ देंगे, इसे आप इसे ब्लैंक रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे।
और इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अब यहाँ पर आपको प्रीफरेंस यहाँ पर फिल करनी है। प्रीफरेंस में सबसे पहले आपका जो सर्कल है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, आपका राज्य यहाँ पर शो हो जाएगा। यहाँ पर उसके बाद आपको डिवीजन यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, यानी कि आप जिस डिवीजन के लिए यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं, जिस जिले के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप अपना जिला सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप अलग अलग जिले में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, वो यहाँ पर आप डिवीजन को सिलेक्ट करके उसमें आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो आप जिस जिले के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप जिला सिलेक्ट कर लेंगे और जिला को सिलेक्ट करने के बाद ये प्रोसेसिंग चलेगी। अब यहाँ पर आपको जो क्षेत्र है इसके वो यहाँ पर आ जाएंगे, जिस क्षेत्र में जो वैकेंसी है वो यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगी। अब यहाँ पर आप अपनी प्रेफरेंस दे सकते हैं नंबर के हिसाब से, जैसे कि आप कोई सी भी प्रेफरेंस पहले रखना चाहते हैं तो उसे आप एक नंबर दे देंगे, उसके बाद कौन सी रखना चाहते हैं उसे आप दो नंबर रख देंगे। इस तरीके से आप क्रम बाई क्रम अपनी प्रेफरेंस को देते जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मैंने ये बदायूं जिला यहाँ पे सिलेक्ट किया है, तो यहाँ पर जैसे कि ये पहले नंबर पे आ रहा है अंबियापुर, इसे मैं अभी नहीं रखना चाहता हूँ। यहाँ पर जो चौथे नंबर वाला है अरसे, अगर इसे मैं पहले नंबर पे रखना चाहता हूँ तो इसे मैं एक नंबर दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पर अगला मैं ब्योर जो ऑप्शन दिया गया है पे अगर मैं दूसरे नंबर पे रखना चाहता हूँ तो इसे मैं दो नंबर दे दूंगा। इस तरीके से यहाँ पर आप अपनी प्रेफरेंस को यहाँ पे फिल कर लेंगे। इससे आगे भी यहाँ पर ये दस नंबर दिए हैं, इससे आगे भी अगर आप देखना चाहते हैं और भी इसमें क्षेत्र हैं तो यहाँ पर आप दो नंबर पे क्लिक कर देंगे तो इससे आगे वाले और भी क्षेत्र यहाँ पे आ जाएंगे। इस तरीके से यहाँ पर आप प्रेफरेंस को फिल कर लेंगे और यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे और नीचे की तरफ आने के बाद अब यहाँ पर आपको सिलेक्ट सर्कल यहाँ पर ये दिया हुआ है, यहाँ पर ये पहले से सिलेक्ट होगा। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं, दूसरा यहाँ पर सर्कल यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये सर्कल और डिवीजन आपको क्यों सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर इसलिए आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो जहां कहीं भी आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप सर्कल और डिवीजन यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से यहाँ पर डिटेल को फिल करने के बाद नीचे की तरफ आ जाएंगे। यहाँ पर डिक्लेरेशन ये दिया हुआ है, इस पे आप यहाँ पर टिक कर देंगे और टिक करने के बाद नीचे की तरफ आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सेव एंड प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये प्रोसेसिंग चलेगी और यहाँ पर इस तरीके से आपके सामने ये दिखा देगा डाटा सबमिटेड सक्सेसफुली। यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पर जो डाटा है वो आपका सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट हो चुका है। यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये आ जाएगा आपके सामने। और यहाँ पर आपको अपनी अब यहाँ पर फीस जमा करनी है। यहाँ पर आप जो शो हो रहा है इसे आप ओके पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फीस जमा करने के लिए यहाँ पर जो पेज है वो आपके सामने ये आ जाएगा। यहाँ पर आपकी जो बेसिक डिटेल है जैसे कि registration number, mobile number, name, community यहाँ पर शो हो जाएगा और आपकी कितनी फीस जमा यहाँ पर आपकी जमा होगी वो यहाँ पर फीस आपकी शो हो जाएगी। यहाँ पर अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपकी फीस जमा नहीं होगी, ये फीस जमा करने वाला ऑप्शन आपके सामने ये नहीं आएगा। अगर आप यहाँ पर ओबीसी, जनरल या ईडब्ल्यूएस से हैं तो यहाँ पर आपके सामने ये फीस वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको सौ रुपए फीस जमा करनी है। मेक पेमेंट जो ऑप्शन दिया है इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद ये प्रोसेस चलेगी और इसके बाद यहाँ पर आपका जो पेमेंट गेटवे है उस पेज पर आपको ये पहुंचा देगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं पेमेंट करने के लिए, जैसे कि पहला ऑप्शन नेट बैंकिंग के थ्रू यहाँ पर आप फीस जमा कर सकते हैं। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से भी यहाँ पर आप अपनी फीस को जमा कर सकते हैं। क्यूआर कोड के माध्यम से भी यहाँ पर आप फीस जमा कर सकते हैं या फिर आप वॉलेट के माध्यम से यहाँ पर आप फीस जमा कर सकते हैं। यहाँ पर यूपीआई का भी ऑप्शन दिया गया है, इससे भी आप फीस जमा अपनी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्यूआर कोड से यहाँ पर फीस जमा करूंगा तो यहाँ पर क्यूआर कोड पर मैं क्लिक कर देता हूँ और क्यूआर कोड पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो सिलेक्ट क्यूआर कोड यहाँ पे दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप भीम यूपीआई सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने इस तरीके से यह आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप मेक पेमेंट फॉर हंड्रेड इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद ये प्रोसेस चलेगी और आपके सामने ये क्यूआर कोड यहाँ पे शो हो जाएगा। इसको आप स्कैन करके आप इसमें फीस जमा कर देंगे। आप किसी भी ऐप से इसमें आप फीस जमा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने फीस को जमा कर दिया है। फीस जमा करने के बाद इस तरीके से आपके सामने ये दिखा देगा एप्लीकेंट सबमिटेड सक्सेसफुली। इस पे आप ओके पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इस तरीके से कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने ये शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीटली यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट हो चुका है, आपका फिल हो चुका है। इसे आप प्रिंट कैसे करेंगे तो प्रिंट करने के लिए आप नीचे की तरफ आएंगे, सबसे नीचे यहाँ पर आ जाएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपकी जितनी भी आपकी डिटेल है वो यहाँ पर शो होगी और सबसे नीचे आपको ये प्रिंट का ऑप्शन आपको ये मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद तरीके से इसे आप अगर अपने डिवाइस में सेव करना चाहते हो तो इसे आप सेव कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इसे प्रिंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आप India Post GDS का जो फॉर्म है उसे आप फिल कर लेंगे। यहाँ पर मैंने प्रत्येक स्टेप और ऑप्शन के बारे में बता दिया है कि आपको कैसे फिल करना है। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसे कमेंट में जवाब दे दूंगा। और इससे संबंधित जो भी वीडियो है उन सभी वीडियो के लिंक इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।